जैन दोस्ति इस वीडियो में हम लोग section 240 धारा 240 भारतिय निया संगीता के बारे में डिसकस करें यह section यह धारा कहता है या उसके लिए बना है जो वेक्ति किसी भी case के लिए means criminal case के लिए या किसी भी अपरात का जो witness मनता है या गवा बनता है अगर वो case से जुरा किसी मामले या आपका सकते हैं offense से जुरा किसी मामले में वो गलत गवा ही देता है या गलत सूचना देता है तो यह अपरात माना जाएगा उसका गलत बोलना या गलत सूचना अब इस पे अप्राद जो माना जाएगा उसको सजा भी हो सकती है और उसको फाइंड भी हो सकता या सजा और फाइंड दोनों हो सकता तो उसी को डिसकस करेंगें स्टार्ट करने के पहले आपसे रिक्वेस्ट एक अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिए मेरे चैनल से जुड़िये और पुरा वीडियो देखिए और पुरा वीडियो देखने के बाद आपको पुरा प्रोविजन या पुरा जो है इसका काटेडिया या क्या कहता ये धारा वो आपको पता हो जागे जैसे कि मैं बताया कि section 240 धारा 240 किसी भी गवाही देने वाले या किसी भी व्यक्ति जो गिलती information देगा किसी case से related तो अपराद माना जाएगा वो अलड़ी में बता ही चुका तो अपराद जब माना जाएगा तो इस पे जो है उस अपराद के लिए इसको दो साग तक की जेल की सजा हो सकती है और fine हो सकता है या सजा और fine दोनों हो सकता है अब डिपेंट करता है ये कि जो गवाही देगा गलत सूचना अपराद से जुरा तो ये प्रूब्ड होना चाहिए अगर इसके प्रूब्ड हो जाएगा कि ये विटनेस बना था या ये गवाही देने वाला बना था किसी केश का और गलत गवाह दे रहा ये प्रूब्ड हो जाएगा तो फिर जैसा कि मैं बताया उसको दो साल तक की जेल और या तो फाइन या तो जो है फाइन और जेल दोनों हो सकता है तो इस वीडियो में इतना ही थैंक्यू